जय हिंद दोस्तों, हर किसी का सपना होता है कि अपना एक घर हो और मैं इसी क्रम में एक घर बनाने जा रहा हूँ और जिसका छत के काम चालू है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ इसको थोड़ा शेयर किया जाए कि छत जब बनाते हैं, ढलाई करते हैं तो क्या-क्या ध्यान रखनी चाहिए दोस्तों। तो ध्यान से देखिएगा, कुछ चीज़ें मैं बताऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो सरिया है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप 500D इस प्रकार के सरिया यूज करें, आईएसआई वाला। और आपको ध्यान रखना है कि सरिया जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से इंजीनियरिंग से डिज़ाइन करा के बांधना चाहिए कि कितने डिस्टेंस में बांधना चाहिए। और ये जो पाइप आप देख रहे हैं ना वायरिंग के लिए अंडरग्राउंडिंग पाइप, ये भी बहुत अच्छे से पूरे एकदम ड्राइंग के हिसाब से डलवाना चाहिए। सरिया में कुछ कंजूसी ना करें आप, जितने सरिया लगते हैं वो आप पूरे प्रॉपर तरीके से डलवाएं। नीचे आप देख रहे हैं येलो कलर के जो टेप लगा हुआ है, जो सेंटरिंग है उसके बीच में जो गैप बनता है ना दोस्तों, उसमें से लिक्विड के रूप में जो सीमेंट के घोल रहते हैं वो नीचे गिरने की संभावना रहता है। इसलिए यहाँ पर देखिए जगह जगह आप देख पा रहे हैं कि ये टेप लगा दिया है, बहुत फ़ायदा होता है इससे। और ये जंक्शन बॉक्स है, फ़ैन के लिए लगा है। तो इस प्रकार से उसके नीचे आप रेत डालेंगे और एक थर्मोकॉल डालकर फिर उसको कवर करेंगे ताकि जो सीमेंट का लेयर है उसके नीचे ना आ जाए, जिससे बॉक्स बंद हो सकता है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये साफ़ सफाई करनी है। छत डालने से पहले आपको जितने भी ये कचड़े वचड़े रहता है उन सबको अच्छे से साफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि उससे भी जो छत बनते हैं उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम आती है, क्रैक्स वगैरह भी आने की संभावना रहता है। कभी-कभी लकड़ी के टुकड़े वगैरह आ जाते हैं, लकड़ी के टुकड़े सड़ जाती है और वहाँ से लीकेज होने की संभावना बढ़ जाती है, इसलिए इसको साफ़ करें। ऑयल लगाए सभी प्लेटों पे, जब ये सेंटरिंग होता है उसके बाद में हर जगह ऑयल लगा हुआ होना चाहिए, ठीक है। और देखिए यहाँ पर कितने अच्छे तरीके से सरियों को बांधा है। दोस्तों यदि आप वेदर प्रूफ सीमेंट यूज नहीं कर रहे हैं, नॉर्मल सीमेंट यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पर आप डॉक्टर फिक्सिंग यूज करिए। ये एक बाल्टी आपको एक हज़ार रुपये में मिल जाएगा, जिससे आपके छत जो है वो वाटर प्रूफ बन जाएंगे, लीकेज की संभावना बहुत ही कम हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आप मकान जब बना रहे हैं, छत डाल रहे हैं, तो पूजा पाठ भी आप कर लीजिएगा। देखिए ये वाइब्रेटर है, इसमें दो प्रकार के वाइब्रेटर होते हैं, एक तो होते हैं फ्लेक्सिबल वाला और ये होते हैं फ्लैट सरफेस के लिए। तो आपको ध्यान रखना है कि दोनों प्रकार के वाइब्रेटर का यूज करना है जहाँ पर ज़रूरत हो। ये हमारे सेंटरिंग का मिस्त्री है, जहाँ पर वाइब्रेटर की ज़रूरत हो वहाँ बिल्कुल चलाएं, इसमें कंजूसी ना करें, ठीक है दोस्तों। आप छत के काम के समय आप सामने रहे। ये देखिए ये मिक्सचर ग्राइंडर है, इसमें सभी चीज़ जो है वो मिक्स किया जाता है, सीमेंट और रेत। आपको ध्यान रखना है अच्छी क्वालिटी के जो रेत है, सीमेंट है, ये सारे चीज़ यूज करना चाहिए, क्योंकि घर जो है वो बार बार नहीं बनते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तवा की जो रेत है वो अच्छे क्वालिटी की रेत और 20 एम के जो गिट्टी है वो गिट्टी यूज किया गया है। देखिए रेत की क्वालिटी देखिए, इसमें थोड़ा सा मोटी टाइप की रेत जो है वो यूज किया गया है। सीमेंट मैंने यहाँ पर अल्ट्राटेक यूज किया है, जो कि आप जानते हैं कि भारत का नंबर वन सीमेंट है अल्ट्राटेक, तो इसमें कोई शक नहीं है कि इसमें कुछ क्वालिटी तो है। देखिए यहाँ पर ये वाइब्रेटर, ये फ्लेक्सिबल जो वाइब्रेटर होते हैं वो है, इसको बीम में यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो बीम में ये यूज करना है, बहुत अच्छे से यूज करिएगा, किसी प्रकार के कोई आ, उसमें दरारे वरारे ना आ जाए और बहुत मजबूत बनता है दोस्तों। वाइब्रेटर की बात अलग होती है, इसलिए वाइब्रेटर का प्रयोग आप ज़रूर करें। छोटे वाइब्रेटर यूज ना करें, जो गन वाला आता है ना वो यहाँ पर नहीं चलेगी, यहाँ पर थोड़ा सा हैवी वाइब्रेटर की आवश्यकता होती है। और देखिए यहाँ पर ये पूरे तैयार हो चुके हैं मिक्सर किए हुए माल को ऊपर लेने के लिए, और ये वाइब्रेटर चला के वो पूरी तरह से इसको कवर कर रहे बीम को, ठीक है। ये होने के बाद जब प्लेन सरफेस बनेंगे ना दोस्तों, तब आप फ्लैट वाले वाइब्रेटर की यूज करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पूरे पाइप का ये जाल बिछा चुके हैं और इलेक्ट्रिशियन को ये पता है कि कौन सा पाइप कहाँ से जाएंगे, इसके भी ड्राइंग होते हैं। और देखिए ये ब्लॉक है, ब्लॉक क्या होता है तो सरिये के नीचे ब्लॉक डाला जाता है, ठीक है दोस्तों। ब्लॉक डालने से क्या होता है, सारे डिस्टेंस जो रहता है सेंटिंग प्लेट के ऊपर रहते हैं। तो देखिए यहाँ माल बन रहा है और यहाँ तेज़ माल बनता है छत के लिए, ज़ोरदार कलर भी आता है, अल्ट्राटेक की क्वालिटी भी बहुत ज़ोरदार रहती है दोस्तों। तो देखिए ये माल बन गया है और ये ऊपर आ गई है, और यहाँ से फिर उठा उठा के पहले बीम को कवर करते हैं और बीम को कवर करने के बाद फिर उसको उसमें वाइब्रेटर चलाते हैं। वाइब्रेटर चलाने के बाद फिर दोबारा से पूरे फ्लैट सरफेस में मटेरियल को डालते जाते हैं। ये देखिए ये ब्लॉक है, ये भी आप यूज करिएगा। ये लगभग दो रुपये का एक ब्लॉक आता है, ढाई सौ ब्लॉक पाँच सौ रुपये का आता है, सौ का मिलता है, सौ ब्लॉक जो है वो दो सौ रुपये के आसपास मिलता है। इस प्रकार से सभी जगह आपको ब्लॉक डालना है। ब्लॉक डालने से सरिये और दो मतलब कि एक इंच नीचे आपको मटेरियल मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आप यूज करें। कभी-कभी क्या करते हैं लोग गिट्टी गिट्टी वगैरह डाल देते हैं, तो गिट्टी वगैरह डालने से उतना फ़ायदा नहीं होता है जितना ब्लॉक से सेम मेंटेन होता है, गैप मेंटेन होता है, ठीक है। तो इसे भी आप थोड़ा ध्यान रखिएगा, तो ये आप ज़रूर यूज करें। अब हम बात करते हैं ईंट के बारे में। तो दोस्तों ईंट जो है प्योर घोल की ईंट होनी चाहिए। एक ईंट समथिंग आपको नौ रुपये के आसपास मिलेंगे दोस्तों। इसके बाद हम बात करते हैं इसके जो चौखट वगैरह है, तो दोस्तों यहाँ पर हमने यूज किया है देवा सेक्शन प्योर जीआई के, और जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। आज आजकल थोड़ा सा महंगा आ रहा है, 120 से 25 रुपए के आसपास इस जो पर केजी के रेट से आपको मिल जाएगा। इसके अतिरिक्त दोस्तों आप कुछ चीज़ों को और ध्यान रखिएगा कि जो भी काम करेंगे, करने के बाद आपको तराई बहुत ज़ोरदार तरीके से करना है। आपको लगभग 15 से 20 दिन तक तक के तराई करना है और जो भी डिज़ाइन आपको बनाना है उसे बहुत अच्छे से और कलरिंग करें तो आपका घर बहुत ही सुंदर बनेगा। आशा करता हूँ कि मेरे सारे बात आप समझ गए होंगे। आप भी इन चीज़ों को फॉलो करिएगा। Thank you, thank you, thank you, thank you for watching. आप देखते रहिए हमारे चैनल समृद्धि टेक्निकल।